गुद मॉनिंग फ्रेंट्स आज मैं बहुत दिनों बाद अपने गार्टन का वीडियो बना रही हूं सबसे पहले मैं अपने प्यारे सुन्दर से कलर थे यह पॉपल कलर का गॉंफरीना दिखा रही हूं यह देखिए कितने सारे फ्लावर ब्लूम्स हुए हैं कितना सुन्दर लग रहा है यह गॉंफरीना यह कलर मुझे बहुत पसंद है कितने सारे फ्लावर सारे हैं इसमें मैं बहुत दिनों बाद मैं यह अपना गार्डन का अपने दिखा रही हूं यह मेरा बहुत उपर च्छत के उपर यह पौदे लगे हुए हैं देखिए इतने देज दूप हैं कोई नेट नहीं है फिर देखिए मेरे पौदे क्या से जूम रहे हैं यह मेरा देजी विंका है यह कितने सारे फ्लावर्स आएंगे हैं यह इस इधर यह पिंक कलर का है कि बहुत सारा फ्लावर्स ग्रूम हुए हैं और यह मेरा है विंक तो इसका भी स्वोगता प्यारा है पौदा चोटा है बड़ बहुत प्यारा यह एक और लिंका है इसमें फ्लावर्स आएंगे यह लाइट पिंग कलर है यह भी हाइपरिट वाला है और यह मेरा सारे मैरी गोल से हैं यह सारे मेरे सीट्लिक से मैंने इसको ग्रोव किये हुए हैं तो पित्ती तेज 44 45 से उपर जा यह मेरा करी पत्ता है कितना अच्छा पौदा इसका हिल्डी पौदा है और यह मेरा यहलो कड़ का है विसकस है देखिए कितने सारे वर्ट्स आ रहे हैं बहुत दिनों बाद लंबे इंतजार के बाद सारे इसमें कलिया आ रहे हैं देखिए और यह मेरे टमाटर देखिए कितने सारे टमाटर मैं ठीक से भी खानी पा रही हूं यह देखिए ओ इधर भी है और इधर भी इधर भी है यह देखिए यह चुप गया यह चोटे चोटे ग्रीन कलर के हो रहे हैं इधर भी है यह सारे मेरे मेरी कोंट से यह मेरे नीबू का फोटा है यह दिने भी इसमें डिकितने सारे फ्लावर सा रहे हैं यह सारे टमाटर्स में अब बटरफ्लाई किसे वाइट गलर का बटरफ्लाई और देखे मेरे रोजेज वगरत अच्छे प्लेम हो रहे हैं किता प्यारा कलर यह बहुत जली पेड़ हो जाते हैं इगे है और अब इगे है ब्लू मुआ इसलिए इसका कलर अभी बहुत अच्छा है इसमें बहुत अच्छा हेंडी है इसमें बहुत इसमें अच्छा है इसमें आरा है यही मेरा मेर्ची का पॉदा है यह कॉस्मोस मेरा हमे शेकिन से ग्रो किया है एक उदर एलो कलाई का यह बजेंटा कल्दर बाला है यह ग्रो हो रहा है मैं रेनी सेजन का वेट कर रही हूँ जब रेनी सेजन आएगा तो मैं इनको दूसरे पॉर्ट में इनको टांस कर दूँगी कि अब गर्मियों में करना अब जड़ा लगता है कि यह सूखना जाए शुरू यह मेरा उपर का यह पॉड़ी का उबर दीव है और एक यह मेरा मिनियेचर राइट कलर का रोज है देखिए अभी बेक्ते सवाह में कितना अच्छा लोन हो रहा है किता सुन्दा रही है और राइट कलर का इतनी हाई टेंप्रेचर में रोज ब्रूम होना अच्छा पहुद देखिए अच्छा पहुद रहा है और यह मेरा जैस्मील देखिए खुदे खारे ब्लूम हो रहा है संदर है किता प्यारा साइजेस भी खुद बरे बरे में इसके पिंचिंग करने के बाद जहां जहां मैंने पिंचिंग कियें देखिए सारे सारे इसमें निकल गाया है मोगरा में यही है गैस्मील में कि फ्लावर सुखते जहें आप इसको पिंचिंग करते जाएए जितना आप पिंचिंग कीजिएगा उत्ते सारे उसके साइज से ब्रांचेश भी देखिए जिसे फिता खुची रहा है कितनी अच्छी खुश हुआ रही है रही ही है आपको हो यी मेरा काजन एक विट कैसे लगा उखुआ पिंच है में पिंचिंग विड्य नहीं है आपको हुए यी मेरा काजन डपीट कैसे लगा जो कॉमेंट करके लिखे बताईएगा थैंक यू